एक टीनेज लटकी ने कुछ पैसों के लिए फोटो शूट किया और इसके बाद वो घर से भाग जाती है अब नई सीटी में भी पैसों के लिए उसे एक स्टेप फर्दर जाना पड़ता है अब उसकी चॉइस उसे कहा लेकर जाएगी यही हम आज की मुवी अबाउट चेरी जो 2012 की मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको एकस्प्लेशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी देरी के एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मेन केरेक्टर जिसका नाम में एंजलीना इसको उसके बॉइफ्रेंड के साथ देखते हैं उसके साथ रिलिशन्शिप में बहुत ही खुश थी है हुआ स्कुल में है और उसकी घर के फाइनाशन सिचुएशन अच्छे नहीं होती तो उसे बाहर लॉंडरी में काम करना पड़ता है उसकी घर पर उसकी मदर फादर और सिस्टर है उसके फादर कभी भी घर में कोई भी ध्यान नहीं देते और उसकी मदर हमेशा ड्रंक होती है आज रात भी उसकी मदर बहुत जादा ड्रंक हो गई थी तो उसने उसे समाल लिया इसके बाद वो रात में अपने फ्रेंड एंडू के साथ एक पार्टी में आई उसका बॉइफरेंड जो एक बैंड में है वो आज रात यहाँ प्ले कर रहा था उसने उसे खा तुम वर्ल्ड में सबसे ब्यूटिफुल लड़की हो इसके बाद ही घर जाते है और इंटिमेट हो जाते है सुबा एंजलीना का बॉइफरों नोसे सजेस्ट करता है तुम्हें पिक्चर्स लेने चाहिए उसे इंड फोटो शूट सजेस्ट कर रहा था एंजलीना कोई बात सिरियस नहीं लगती पर वो कहता है कब तक तुम लॉंडर में काम करती रहोगी इस फोटो शूट के तुम्हें 500 डॉलर्स मिलेंगे एंजलीना इस बात पर गुसा होकर यहाँ से चली जाती है आज राज जब वो घर आई तो घर में खाना भी नहीं था वो और उसकी सिस्टर वैसे ही सो जाते है नेक सिन में एंजलीना और एंडू इस स्कूल में लंच कर रहे थे एंजलीना ने कुछ भी लाया नहीं था तो एंडू अपना लंच उसके साथ शेर करता है वो इसका बहुत अच्छा फ्रेंड था आज एंजलीना ने सोचा और वो फोटो शूट करने के लिए रेडी थी क्योंकि उसे पैसो की जरूद है वो इन सब से निकलना चाहती है वो लोकेशन पर पहुँची वो फोटो शूट करने वाले का नाम था वान वान उसे कहता है कि तुम्हें एक फोटो शूट के मैं 300 डॉलर्स दोंगा एंजलीना ने कहा कि मैं सिर्फ एक ही फोटो शूट करने वाली हूँ और इसके मुझे 500 डॉलर्स चाहिए वो इसके बिना मानने नहीं वाली थी तो वान को उसे उतने सारे पैसे देने ही पड़े और इसके बाद ये फोटो शूट स्टार्ट होता है एंजलीना ने इसमें बहुत अच्छे से परफॉर्म किया था उसे सारे पैसे मिल गए रावत में उपने फ्रेंड एंडू से मिली ये दोनों मिलकर प्लाइन करते है एंजलीना के पास जो भी पैसे है ये लेकर ये शेहर चोड़ कर चले जाने वाले है एंजलीना ने पूछा क्या कोई गड़बड तो नहीं होगी एंडू कहता है मेरे फादर भी पास दिनों से घर पर नहीं आए कोई भी कुछ भी चीज नोटिस नहीं करेगा ये दोनों अपनी लाइफ से तंग आ गए थे नेक्स डे एंजलीना स्कूल जाने का प्रिटेंड करती है उसकी मदर ने कहा मैं तुम पर बहुत प्राओड हूँ तुम सब चीजे सही से कर रही हो वो घर से निकली और एंड्रू के साथ डारेक्ली सैन फ्रैंसिस को आ जाती है इन्होंने ओनलाइन रेंड पर एक फ्लाट देखा था जिसका रेंड बहुत ही कम है इसी घर पर ये बहुँचे और इन्हें बहुत अच्छा लगता है ये दोनों ये देखकर बहुत खुश थे रावत में फिर एंड्रीना ने अपने घर पर कॉल लगाया उसकी मदर कहती है कि मैं ऐसा कर कैसे सकती हो एंड्रीना कहती है कि मैं लीगल एज की हूँ मैं कुछ भी कर सकती हूँ वो अपनी छोटी सिस्टर से बात करना जाती थी पर उसकी सिस्टर उस पर बहुत गुस्सा हो जाती है सिस्टर को एंजलीना की बहुत ज़रूरत थी पर एंजलीना उसे छोड़ कर चली गई एंजलीना को भी इस बात पर बहुत बुरा लगा वो disturbed हो कही थी तो Andrew उसे सहारा देता है अगली दिन ये दोनों अलग-अलग जॉब के लिए इंटर्वु देते Angelina को एक पार में as a waitress का काम मिल कया यहाँ पर एक रात हमारा और एक main character जिसका नाम है Francis ये अपने friend के साथ आया हुआ था उसके friend की शादी होने वाली थी तो उसे एक bachelor party हो दे रहा था इस बार में कुछ strippers भी थे तो उसने उन्हें hire किया जब Angelina उसके पास drink लेकर आए तो उसे वो बहुत पसंद आती है उसे उसने एक बड़ी सी tip दी इस waitress के job के अलावा Angelina को और भी जादा पैसो की जरूरत थी वो अपने एक friend से बात करती है तो उसने का तुम यहाँ पर dance करने का काम कर सकती हो Angelina को एक काम करना comfortable नहीं लगता उसके job के बारे में वो discuss कर रहे थे तो उसके friend को बता चला कि Angelina ने already एक shoot किया हुआ है तो friend suggest करती है यहाँ पर भी बहुत सारे studio है जहाँ बजा कर तुम अपने लिए एक video shoot कर सकती हो इस video के लिए बहुत सारे पैसे देते है Angelina भी इस बारे में सोचती है यही बज़ जब Francis अपने friend के साथ enjoy कर रहा था तब यह उसका friend एक लड़की को छेड़ने लग जाता है इस वज़े से यहाँ पर trouble हो गया उसका friend बहुत जादा drunk हो गया था तो Francis उसे बाहर ले कर गया Angelina के सामने इसे हुआ वो नहीं चाहता था कि Angelina उसे कुछ गलत समझे तो Francis उसके पास गया उसे अपने friend के लिए sorry कहा Angelina उसे अपने friend को समालने के लिए कहती है इसी के parallel में Andrew भी अपने friend के साथ एक party में गया हुआ था यहाँ इन parties में जो भी होता है यह Andrew को बहुत सही लगा उसे city बहुत पसंद आ रही थी वो रात में जब Angelina के पास आया तो बहुत जादा खुश था तो सबने party के बारे में सब कुछ बताता है Angelina Andrew से कहती है तुमें एक बहुत अच्छे लड़के हो तुमें एक बहुत अच्छे लड़की मिलेगी जो वर्ल्ड की सब से लड़की लड़की होगी एंड्रो कहता है कि शायद वो लड़की मुझे मिल चुकी है पर मुझे पहचान ही नहीं पाती एक्च्छल में एंड्रो एंजलिना से बहुत प्यार करता था पर वो कभी भी ये बात रियलाइज नहीं करती अगले दिन एंजलिना विडियो शूट के स्टूडियो पर आई यहाँ पर सब कुछ चीज़े बहुत ही प्रोफेशनल थी एक प्रोफेशनल कॉंट्रैक्ट था सब चीजों को क्लियर कर दिया जा रहा था वहाँ की असिस्टन एंजलिना को सब कुछ चीज़े क्लियर कर देती है कि एंजलिना क्या क्या चीज़े करने के लिए कंफ़रेबल होगी और वही काम को उसे देंगे इस काम के लिए एंजलिना को बहुत अच्छे से पैसे मिलने वाले है इसके बाद Angelina अपने शूट के लिए रेडी हो रही थी यहाँ पर कुछ और लेड क्या थी जो से comfortable feel करा दिये उन्होंने कहा कि तुम्हारा शूट Margaret के साथ है और तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा Margaret इस वीडियो शूट की डारेक्टर थी इसके बाद Angelina का Margaret के साथ वीडियो शूट स्टार्ट होता है Angelina को क्या क्या करना है यह सब Margaret बता रही थी Angelina की beauty से Margaret बहुत impressed थी वो से कहती है तुम्हारे साथ फिर से काम करने के लिए मुझे अच्छा लगेगा इसके बाद Nixon में आज रात Angelina फिर से बार में काम कर रही थी तो उसे Francis मिलने के लिए आता है वो एक magazine पढ़ रही थी जिसमें कुछ art है तो Francis ने इसके बारे में उसे पूछा वो कहता है कि आर्ट एग्जिविशन होने वाला है यह तुम्हें personally जाकर देखना चाहिए तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा Angelina उसे इतना ज़ादा भाव नहीं देती पूछती है क्या तुम्हें कुछ drink चाहिए Francis ने का कि जो drink तुम्हें अच्छा लगे वो मुझे सर्व करतो ड्रिंग देते वक्त वो उसके ड्रिंग में थूख देती है Francis ने यही ड्रिंग कर लिया इस पर Angelina ने हज दिया और इसके बाद इनकी बादची स्टार्ट हो गई थी एक दिन Francis ने Angelina को डेट के लिए पूछा और वो इसके लिए excited थी एक्च्वल में आज राद Angelina और Andrew का मुवी देखने का प्लान था पर Francis के साथ डेट पर जाने के लिए वो Andrew का प्लान कैंसल कर देती है बैचारे Andrew को बुरा लगा इस डेट पर Francis Angelina को उसी आर्ट एक्जिबिशन में लेकर आया था जिसके पेंटिंग Angelina मैगजिन में देख रही थी यहाँ Francis ने Angelina को इसके आर्टी से मिल वाया एक्च्वल में यह Francis की मदर ही थी मदर को पता था कि Angelina क्या काम करती है उसे रिस्पेक्ट नहीं देती और वहाँ से चली गई Francis Angelina को sorry कहता है उसने का मेरी मदर को मुझे कुछ भी बताना नहीं चाहिए था Angelina कहती है तुमने जो भी किया ठीक किया at least तुम मुझे छुपा तो नहीं रहे है मैं जैसी हूँ उसी तरीके से तुम मुझे accept कर रहे हो इसके बाद Francis Angelina को एक private painting दिखाने के लिए लेकर आता है Francis के पास कुछ drugs थे यह उसने खुदने लिए और Angelina को भी देता है उसने का कि मुझे भी painting करना बहुत अच्छा लगता था उसने इसके glasses विगरा सब कुछ लिए थे पर उसके teacher ने उससे का कि artist बनना बहुत ही hard होता है तुम 10 साल struggle करोगे और उसके बाद तुम्हें पता चलेगा तुम्हारे पास talent है भी या नहीं Francis के लिए करना hard था तो अब वो उसकी जगा बर lawyer बन चुका था वैसे भी अपनी life से वो खुश है इस तरीके से pretend करता है Angelina को उसके लिए बुरा लगा इसके बाद ये दुनों रूफ पर आए एक दूसरे को किस करते है नेक सिर्म में देखते है कि वीडियो डारेक्टर Margaret ये Angelina की फोटोस देख रही थी एक्चुल में उसे बहुत पसंद आई थी ये जब वो देख रही थी तो उसकी girlfriend ने इन ओडिस किया जिसका नाम था जिलियन जिलियन कहती है कि Angelina की एज बहुत ही कम लगती है इस तरीके का उसका फोटोशुट करना ये बहुत ही गलत है Margaret ने कहा कि उसकी एज सही है कोई भी वरी मत करो जिलियन को पता था कि Margaret जूट कह रही है अगली रात जब Margaret अपने friends के साथ एक बार में आई हुई थी यही पर वो Angelina को नोटिस करती है और उसको बार-बार देख रही थी उसकी friend ने इस सब चीज नोटिस कि Margaret जब घर पर आए तो जिलियन उसे बात करती है कहती है कल रात तुम जिस लड़की का photo shoot देख रही थी यह तुमने नहीं किया था उसे लगता है कि Margaret उससे कुछ छुपा रही है Margaret ने कहा कि मेरा profession है मुझे यह सब चीज़े study करनी पड़ती है जिलियन को यह सब सही नहीं लगता तो Margaret ने कहा कि हम इतने सालों से relationship में है और अब तुमें इन सब चीज़ों का tension आ रहा है इस fight की वज़े सो disturb थी तो कल जब वो shoot पर गई तो सही से direct नहीं कर पाती Nixon में हम देखते है कि एक दिन Angelina की mother और उसकी sister उसे surprise देने के लिए उसके घर पर आये हुए थे Angelina के बारे में उसके roommate ने उसे सब कुछ बताया था पर वो क्या करती है यह नहीं बताया Angelina आजकल Francis को date कर रही थी तो इसके लिए उसकी mother excited है वो Francis से मिलना चाहती है यह सब फिर मिलकर रात के लिए डिनर का प्लान करते है Angelina अपने mother और sister को एक अच्छे से restaurant में लेकर आई थोड़ा time हो गया पर फिर भी Francis यहाँ आया नहीं था Angelina उसे call लगाती है पर वो काम में ज़रा busy था मदर को लगता है कि Francis में कुछ गड़बड है वो Angelina से कहती है तुमारी aunt का भी ऐसा एक boyfriend था जब भी कुछ main चीज होती थी वो कभी भी आता नहीं था पर वो एक drugist था उसके drugs की आदद की वज़े से तुमारी aunt की life भी खराब हो गई थी Angelina को इस सब सुन कर बहुत बुरा लगा Francis भी already drugs करता है तो शायद ये भी हो सकता है Angelina की sister अब भी उससे कोई भी बात नहीं कर रही थी रात में इसके बारे में Angelina ने अपने मदर से बात की मदर ने कहा कि आजकल उसकी तब्याट ठीक नहीं है पिछले six months से उसके पेट में दर्द होता है हमारे पास कोई भी insurance नहीं तो मैं उसो hospital में नहीं ले कर जा सकती Angelina को बहुत बुरा आगा वो कहती है उसके treatment में जितने भी पैसे लगेंगे इस सारे में पेग करूंगे कोई भी वरी मत करो मदर कहती है वे तुम पर बहुत proud हूँ अरली दिन जब Francis Angelina से मिलनी के लिए आया तो उसे हो रोज देता है और इन रोजेस की वज़े से Angelina का सारा गुसा उस पर चला गया Angelina जब घर पर आई तो उसकी मदर जल्दी से यहाँ से निकल रही थी Angelina ने मदर को आल्डेटी पैसे दिये थे मदर एक बहुत बड़ी ड्रंक है सारे पैसे ओदारो पीकर उड़ा देगी Angelina की सिस्टर ने उसे बात कि कहा कि मुझे पेट में कोई भी दर्द नहीं होता मदर तुमसे जोट कह रही थी सिस्टर कहती है तुमने जो भी किया सही किया थोड़े दिन में मैं भी घर से भाग जाऊंगे Angelina अपनी सिस्टर को समझाने की कोशिश करती है यसा कुछ भी मत करना पर वो उसे समझा नहीं सकती है क्योंकि उसने खुद ने ऐसा किया था इसके बाद Nixon में हम देखते है Margaret Jillian की ओफिस के पार्टी में उसके साथ आई हुई थी है यहाँ पर एक कोवरकर के साथ वो बात कर रहे थे Jillian का कोवरकर Margaret से बुछता है कि तुम क्या करती हो इस पर Jillian ने अंसर दिया कि वो न्यूड वीडियो शूट करती है वो Margaret को जलील करना चाती थी इस पर इन दोनों में फाइट हो जाती है यह एक दूसरे पर गुसा हो रहे थे पर घर आने के बाद इंटिमेट हो गए इसके बाद नेकसिन में एंड्रू और एंजलीना यह पूरा दिन एक साथ पेंड करते पाक में आये और एक जगा बेटे थे एंजलीना कहती है यह फ्रांसिस को में बहुत लाइक करते हो उसने एंड्रू को एक बड़ी से बिल्डिंग दिखाए जहाँ पर फ्रांसिस रहता है वो आजकल सोच रही थी कि किसी आदमी के साथ विडियो बनाए एंड्रू कहता है कि यह बहुत ही अलग होगा एंजलीना यह करे यह उसे सही नहीं लगता अगले दिन जब मारगेट उठी तो जीलियन वहाँ से जा चुकी थी बीना कुछ कहे उसने उससे ब्रेक अप कर लिया है जैसे कि हमें पता है यह फ्रांसिस को ड्रू की आदत है अपने ड्रग डिलर के पास वो लेने के लिए गया पर वहाँ पर वो नहीं था वो आसपास पुछने की कोशिश करता है पर इस तरीके से ड्रग डिलर के बारे में पुछना एक गलत बात है तो इस वज़े से फ्रांसिस को बहुत मारा जाता है अब एंजलीना ने डिसाइड कर लिया था कि वो एक आदमी के साथ विडियो शूट करे के ये शूट करकर वो वापस आए फ्रांसिस को आज बहुत मारा था तो इस वज़े सो डिस्टब था वो एंजलीना को लेकर भी बहुत सारी चीज़े सोचता है उसने उसे डारेक्ट लिखा कि जो तुम काम करती हो ये बहुत ही घटिया काम है अजलीना कहती है कि तुम जो भी करती हो इससे मुझे कोई भी प्रॉलम नहीं है जैसा उसका ड्रॉग्स करना उसकी लाइब बहुत ही घटिया है पर फिर भी सब कुछ चीज़ों एड़िस करती है इन दोनों में जगडा हो गया और वो ब्रेकप कर लेते है फ्रांसी जब उसे घर लेकर जा रहा था तो घर जाते जाते ही वो ड्रॉग्स में था तो इस वज़े से एक्सिटेंट हो जाता है एंजलीना को वैसे ही छोड़ कर वहाँ से भाग गया वैसे एंजलीना को भी जादा छोट आई नहीं थी इस सब इनसे रेंट की वज़े से अब इनकी रिलेजेंशिप रिकवर नहीं हो सकती एंजलीना जब घर पर आये तो एंजलीना कहती है कि उस वीडियो में जो लड़की है हो में नहीं एक्चॉल में में बहुत अलग हूँ उसने पूछा क्या तुम मुझसे प्यार करते हो एंड्रू इस पर कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि ये ओवियस था एंजलीना ने कहा कि अगर तुम मुझसे सचमुच में प्यार करते तो इस सब चीजे नहीं देखते वो फिर डिस्टब होकर एक बार में आके कि जो भी हो जो काम में करती हो इसमें मैं सैटिस्वाइड हूँ मुझे किसी के भी अप्रूल की ज़रूद नहीं है ये लोग सही जीज करने की कुशिश करते हैं और कभी भी अपनी लाइफ में खुश नहीं होते एंजलीना को भी बात सही लगी ये दोनो बहुत सारे चीजों पर कनेक कर बाते है इसके बाद इन्होंने किस कर लिया एंजलीना मार्गेट के साथ گई और यि इंटीमेट हो जाते है अब इसके बाद मुवी में बहुत सारा टाइम गुजर चुका है Margaret और Angelina ये अब relationship में थे और दोनों बहुत खुश है Angelina भी अब as a film director job कर रही थी उसने actual में model करना छोड़ दिया था उसने finally अपनी life को एक track पर लाया है और इसी के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको explanation अच्छा लगा तो please इस video को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो please इस channel को subscribe कर देजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निर्मोई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये